Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपका स्पेसिफिक पर्सन ना खुद आएगा आपके पास। आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि कैसे हमारा स्पेसिफिक पर्सन ना हमारी लाइफ में फटाफट दोबारा से वापस आ जाता है। सबसे पहले आप एक बात समझिए कि आपके थॉट्स की वजह से वो पर्सन आपकी लाइफ में आता है। आपके थॉट्स की वजह से आपको विश ना मिलती है। आपकी टेक्निक की वजह से यूनिवर्स आपको चीज़ें नहीं देते हैं। इसलिए कई बार जब आप अपनी टेक्निक को करते रहते हो उसके बाद भी आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा है ना, तो आपको रुक कर एक सेकंड अपने आप को चेक करना चाहिए कि पूरे दिन आप किस तरह के थॉट्स को लेकर चल रहे हैं। अगर आप परेशान हो, अगर आप दोष दे रहे हो उस इंसान को, अगर आप खुद को दोष दे रहे हो और अपनी सिचुएशन और बहुत सारे लोगों को ब्लेम कर रहे हो ना, तो प्लीज़ माफ़ कीजिए, आपके लिए पूरा प्रोसेस ना वर्क नहीं करने वाला। जब आप शांत होगे, जब आप उस पर्सन को लव वाइब्रेशन भेजोगे, अपनी पॉजिटिव एनर्जी भेजोगे, यूनिवर्स को ग्रैटिट्यूड एक्सप्रेस करोगे और उसके अलावा ना खुद पर भी बिलीव रखोगे और अपने आप को बिल्कुल भी ब्लेम नहीं करोगे कि आपने ऐसा उस इंसान के साथ क्यों किया या आपने इस तरह से रिएक्ट क्यों किया, अगर आप नहीं करते तो कितनी अच्छी सिचुएशन हो जाती। इस तरह की जो भी बातें ना आपको अपने भीतर से निकाल देना है। और एक चीज़ है जहाँ पे लोग अक्सर अटके रहते हैं, वो चीज़ ये है कि वो ये सोचते हैं कि हमने सारा प्रोसेस डन कर लिया, अब आखिर क्यों हमारा स्पेसिफिक पर्सन हमारी लाइफ में नहीं आ रहा है, वो इंसान हमसे ज़्यादातर दूर ही दूर क्यों होते जा रहा है। जब आप ऐसा फील करने लग जाते हो ना कि मेरा स्पेसिफिक पर्सन मुझसे दूर है और दूर डे बाय डे होते जा रहा है, तो ये एक नेगेटिव थॉट्स ना हमारी विश को हमारे पास आने नहीं देता है। इसके अलावा आपको ये फील करना शुरू करना है कि डे बाय डे मेरा स्पेसिफिक पर्सन मेरी लाइफ में आ रहा है, वो मुझसे हर स्टेप क्लोज आते जा रहा है, मैं और वो पर्सन बहुत ज़्यादा खुश हैं। जब आप इस तरह से फील करना शुरू करोगे ना तो क्या होगा कि सबसे पहले आपकी वाइब्रेशन चेंज हो जाएगी और गलत तरीके की फीलिंग्स को जो आप पकड़ के रखे हो ना वो भी चेंज होने की वजह से आपकी रियलिटी में ना फ़र्क पड़ने लग जाएगा। हमारे थॉट्स ना बहुत ज़्यादा पावरफुल हैं। जब आप सही टेक्निक कर रहे हो, जब आप सही थॉट्स रखोगे, जब आप ग्रैटिट्यूड एक्सप्रेस कर रहे हो और जब आप हैप्पी रहोगे ना, तो आपके लिए सारी की सारी टेक्निक ना वर्क करेगी। चीज़ें हमारे हाथ में है, पावर हमारे पास है। जब हम अच्छा फील करते हैं, जब हम पॉजिटिव फील करते हैं ना, तो हमारी लाइफ में ना सिर्फ ब्लेसिंग्स और पॉजिटिविटी ही ना आने लग जाती है। सो गाइस, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.